आज के इस video में हम लोग सीखेंगे कि bootable pendrive Se Windows 10 का iso file कैसे निकालते हैं। तो नॉर्मली जब लोग हम लोग bootable pendrive को अगर computer में इंसर्ट करते हैं तो और उसको ओपन करते हैं तो विंडोज़ का फाइल कुछ इस टाइप से आता है। अगर हम हम इसको सिलेक्ट करके कॉपी करेंगे अपने computer में तो ये जो फाइल है ये किसी काम का नहीं होगा, क्योंकि हम लोग इस फाइल से बूटेबल ना ही dvd ना ही pendrive बनवा सकते हैं। bootable pendrive बनाने के लिए हम लोगों को एक iso file की ज़रूरत होती है, जो हम लोगों को इंटरनेट से डाउनलोड करना पड़ता है या दोस्तों मार्केट से बाय करना पड़ता है। लेकिन अगर आपके पास इंटरनेट सीमित है, आप डाउनलोड नहीं कर सकते हैं, तो आपको जो है इसी pendrive से आपको अगर iso file बनाना है तो इस video को देखकर आप कर सकते हैं। ये ट्रिक तब काम आएगा जब आपके पास किसी टाइप के bootable dvd नहीं है, किसी टाइप की bootable pendrive नहीं है, आप किसी से उधार लेकर आए हैं अपने computer में विंडोज़ इंस्टॉल करने के लिए, तब आप उसी pendrive से आप अपना एक iso file अपने computer में सेव करके बाद में आपने ही pendrive में जो है कि एक bootable बना सकते हैं उसी iso file से। तो चलिए video में देख लेते हैं कि ये काम कैसे करते हैं। तो video शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन क्लिक कर दीजिए। तो चलिए video की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों इस काम के लिए आपको एक software यूज़ करना पड़ेगा जिसका नाम है imgburn. तो ये बिल्कुल फ्री software है और बहुत ही पावरफुल software है। एक ही software से अब लगभग दोस्तों जो है dvd एंड pendrive दोनों में से आप जो है विंडोज़ का iso निकाल सकते हैं। साथ ही अगर आपको dvd बनाना है विंडोज़ का तो आप वो भी बना सकते हैं इसी software से। तो सिंपल सा इधर आपको गूगल पर सर्च करते ही आपको बहुत सारा रिजल्ट मिल जाएगा। आप उनका ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। इधर दोस्तों और एक लिंक है सॉफ्टपीडिया, इधर से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो जो आपको मर्जी आप ओपन कर लीजिए और आपको जो वेबसाइट पसंद आता है उससे आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड बटन पर क्लिक करने से आपका जो डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड करने के बाद नॉर्मल जो software होता है उसी software की तरफ से आप इसको अपने computer में इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के टाइम अगर दोस्तों कोई प्रॉब्लम आता है तो आप अपना जो है computer का जो एंटीवायरस है उसको एक बार जो है डिसेबल कर दीजिएगा। काफ़ी टाइम दोस्तों विंडोज़ प्रॉब्लम करता है, लेकिन दोस्तों ये हंड्रेड परसेंट दोस्तों एक एंड जो है वायरस फ्री है और दोस्तों ये एक ट्रस्टेड एप्लीकेशन है, लाखों लोग इसको यूज भी करता है। तो software इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन करना है imgburn को। तो ओपन करने के बाद software कुछ इस टाइप से आपके computer में ओपन होगा। ओपन होने के बाद आपको इधर बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो कुछ अगर आपको किसी iso file को अगर dvd बनाना है तो आपको फास्ट ऑप्शन यूज करना है। कोई अगर फाइल को फाइल या फिर फोल्डर को अगर आपको डिस्क में कन्वर्ट करना है, डालना है तो आप ये ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई विंडोज़ का dvd है जिसको आ, जिससे आप एक iso निकालना चाहते हैं तो आपको ये यूज करना है। तो अगर आपके पास कोई dvd है जिसमें विंडोज़ 10 है, विंडोज़ 7 है और आप उसी dvd से एक iso file बनाना चाहते हैं, अपने computer में सेव करना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। बहुत ही आसान है। इस पर क्लिक करके आपको सेम प्रोसेस ही फॉलो करना है जो अभी मैं bootable pendrive में दिखाने वाला हूँ। तो सिंपल से दोस्तों आपको अभी जो काम करना है, create image file from files folders. तो ये ऑप्शन आज हम यूज़ करेंगे। इस ऑप्शन का जो जरिए दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, अपने pendrive से आपका जो bootable pendrive है उससे आप एक जो है iso फाइल निकाल सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं अपने computer में, और उसी iso फाइल को आप बाद में अपने किसी भी dvd में, किसी भी pendrive को भी आप बूटेबल करके अपने computer को फॉर्मेट विंडोज़ इंस्टॉल कर सकते हैं। तो सिंपल से इस के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों इधर आप देखेंगे कि एक ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है या फिर दोस्तों इधर से भी आप क्लिक कर सकते हैं। तो हमारा जो ड्राइव है दोस्तों, जो pendrive ड्राइव वो एच है, आप देख सकते हैं आपको इधर एच शो हो रहा होगा। तो आपका pendrive जो ड्राइव है वो शो होगा। तो हम लोग इधर से एच सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको इधर एक ऑप्शन मिलेगा, जो इधर से भी आपको जो वो फाइल लोकेशन चूज कर लेना है जहां आप अपना जो फाइल को सेव करना चाहते हैं। तो दोस्तों इस टाइप से आपको अपना जो फाइल लोकेशन चूज कर लेना है इस पर क्लिक करके। उसके बाद आपको इस बटन पर आपको क्लिक कर देना है। इस बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस टाइप से एक ऑप्शन आएगा, इधर से आपको येस कर देना है। उसके बाद दोस्तों ये आपको जो है तीस सेकंड के अंदर ऑटोमेटिकली येस हो जाएगा। तो सिंपल सा आप इसका येस कर दीजिए। अब दोस्तों आपके सामने इस टाइप से और एक मैसेज आएगा, इधर आपको सिंपल सा कोई साइज़ वगैरह बता रहा है तो ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद दोस्तों आपको सिंपल सा कंप्लीट होने तक इस पर वेट करना है। तो जब तक ना कंप्लीट हो जाता है हम लोग वेट करते हैं। कंप्लीट होने के बाद दोस्तों आपका मैसेज आएगा और आप जो लोकेशन सिलेक्ट किया था इसको सेव करने के लिए उस लोकेशन पर दोस्तों आपका फाइल जो है वो सेव हो जाएगा। तो जब आपका जो है सेव कंप्लीट हो जाएगा iso फाइल आपके computer में, तो आपका इस टाइप से एक ऑपरेशन सक्सेसफुल कंप्लीट का एक ऑप्शन मिलेगा। इसको ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद आपका काम हो चुका है। अब क्लोज कर दीजिए। क्लोज करने के बाद आपका ये जो है iso फाइल आपको देखने को आ, मिल रहा है। तो मैंने डेस्कटॉप सिलेक्ट किया था इसलिए iso फाइल डेस्कटॉप में शो हो रहा है। आपने जो लोकेशन सिलेक्ट किया था उस लोकेशन में आपको ये फाइल मिल जाएगा। अब हम इसके ऊपर राइट क्लिक करके इसका साइज़ आपको चेक कर देते हैं। तो राइट क्लिक कर प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं इसका साइज़ दोस्तों जो है फोर जी बी है, क्योंकि ये जो मेरा iso फाइल है ये थोड़ा पुराना है, ये विंडोज़ का थोड़ा टेन का थोड़ा पुराना वर्जन है, तो इसलिए इसका साइज़ थोड़ा कम है। लेटेस्ट वर्जन में दोस्तों आपको पाँच या छः जी बी के अंदर देखने को मिलेगा। तो आपका जो विंडोज़ है वही विंडोज़ आपको देखने को मिलेगा, लेटेस्ट वर्जन देखने को नहीं मिलेगा। जो आपके pendrive में है वही आपको इस जगह देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों अगर आप अभी इसी pendrive, इसी अगर आप iso फाइल को bootable pen drive, bootable DVD बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल बना सकते हैं। और दोस्तों हम आपको आगे इस video में नहीं दिखाने वाले हैं कि bootable pendrive कैसे बनाते हैं, क्योंकि ऑलरेडी हम लोगों ने इसके ऊपर बहुत सारा वीडियो, बहुत सारा पोस्ट कर चुके हैं। जैसे कि अगर आपको bootable pendrive बनाना है, सीखना है कैसे बनाते हैं, तो आप हमारा ये जो पोस्ट है विंडोज़ सेवन एट टेन के लिए bootable pendrive kaise banaye, तो आप ये पोस्ट पढ़ सकते हैं। इसका लिंक आपको वीडियो में मिल जाएगा। इधर आपको अलग अलग दो जो है मेथड बताया गया है, दोनों में से किसी भी एक मेथड को यूज करके आप आसान तरीके से इसी iso फाइल से आप अपने pendrive में bootable pendrive बना सकते हैं। अगर आपको ये पोस्ट समझ में नहीं आ रहा है तो आप इधर से एक और दोस्तों video है, इस video को देखकर आप सिंपल सा bootable pendrive कैसे बनाते हैं वो सीख सकते हैं। ये भी दोस्तों रूफस का यूज करके ही किया गया है। और दोस्तों और एक video है जो आप मल्टी bootable pendrive बना सकते हैं। अगर आपको एक ही pendrive के अंदर Windows 7, Windows 8, Windows 10 को रखना है तो आप वो भी सीख सकते हैं इस video से। तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो ये तीनों वीडियो, दो वीडियो और एक पोस्ट आप पढ़ के bootable pendrive बनवाना कैसे बनाते हैं वो सीख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको आज का यह video पसंद आया तो video को Like कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए। तो आज के लिए इतना ही, thanks.